जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसका घर में खुशी का ठिकाना नहीं होता है, वह एक ऐसा मोमेंट और पल होता है जो खुशियाँ ही खुशियाँ होती है। तो उस समय प्रेग्नेंट महिला को या उनके घर वाले को मन में एक विचार जरूर आता है कि होने वाला संतान लड़का होगा या लड़की होगा। और ख़ास करके कोई महिला पहली बार माँ बन रही है तो उनका जहन में एक सवाल तो हमेशा खटखट करते ही रहता है। तो आज मैं बड़े बुजुर्ग, जो हमारे पुराने बड़े बुजुर्ग प्रेग्नेंट महिला को देखकर ही बता देते हैं कि आपको लड़का होगा या लड़की होगा, उनका अंदाज़ा काफ़ी हद तक बहुत ही सटीक होता है। अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट के अलावा यह भी एक बहुत ही यानी कि काफ़ी हद तक माने जाने वाला अंदाज़ा है जिसे आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं। पेट का आकार, pregnancy में पेट के आकार से हमारे बड़े बुजुर्ग देखकर काफ़ी हद तक अनुमान लगा लेते हैं कि आपका होने वाला babyboy है या गर्ल है। यदि पेट का आकार बिल्कुल नीचे की तरह लुढ़का हुआ है तो ऐसा माना जाता है, हमारे बड़े बुजुर्ग बोलते हैं कि यह एक लड़का होने का संकेत है। वही पेट ऊपर की तरफ है तो लड़की होने का संकेत है। त्वचा में बदलाव, यानी कि आपके फेस में बदलाव हो रहे हैं तो इससे भी आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं। यदि आपका चेहरे पे फोड़े फुंसी पड़ गए हैं, पूरा काले दाग धब्बे हो गए हैं, चेहरे डल हो गए हैं, तो ये भी एक लड़का होने का बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है। स्तन का आकार से भी आप काफ़ी हद तक पता बड़े बुजुर्ग लगा लेते हैं। यदि एक स्तन का आकार बड़ा हो गया है और एक स्तन का आकार छोटा है, थोड़ा डिफरेंट है, तो ये भी एक लड़का होने का संकेत माना जाता है। पैर और हाथ का शुष्क होना, इससे भी आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपका होने वाला babyboy है, क्योंकि यह सिम्टम सिर्फ babyboy के टाइम ही दिखते हैं। फूड क्रेविंग होना, यदि आपको pregnancy के दौरान बहुत ज़्यादा फूड क्रेविंग हो रहा है तो ये भी एक बहुत ही पक्के लक्षण माने जाते हैं कि आपका होने वाला babyboy है। आप बहुत ज़्यादा खट्टी चीज़ें, चटपटी चीज़ें, तीखा चीज़ें खाना पसंद कर रहे हैं तो बड़े बुजुर्ग देखकर ही बता देते हैं कि आपका होने वाला babyboy है या बेबी गर्ल है। उनका अनुमान काफ़ी हद तक सही बैठ जाते हैं। जैसे कि आप गोलगप्पा बहुत ज़्यादा खा रहे हैं, जैसे कि इसमें खट्टी चीज़ें ज़्यादा मात्रा में होती है, तो ये भी एक लड़का होने का संकेत माना जाता है। वही आप सोने का तरीका से पता चल सक, कर सकते हैं। यदि आप pregnancy के दौरान लेफ़्ट साइड में सोते हैं तो ऐसा माना जाता है कि होने वाला babyboy है। लेकिन ये symptoms मेरे ऊपर हंड्रेड टेन परसेंट सही वर्क नहीं किया है, ये मेरे ऊपर बिल्कुल अपोजिट था, तो इसको मैं हंड्रेड टेन परसेंट बिल्कुल भी नहीं दे सकती हूँ। यानी कि सीधा लाइन जो गहरा बनता है लाइन, तो उससे भी माना जाता है कि आपका पेट के आकार पे जो इस तरीके से फ़ोटो में जो देख रहे हैं आप, यदि आपका pregnancy में है ऐसा तो ये भी एक लड़का होने का बहुत ही सटीक लक्षण माना जाता है। अब बच्चे के हार्ट बीट से भी काफ़ी हद तक अनुमान लगाया जा सकता है कि होने वाला babyboy है। ऐसा माना जाता है कि यदि बच्चे बेबी का हार्ट बीट 140 से नीचे है तो लड़का होने का संकेत माना जाता है, वही 140 से ऊपर है तो लड़की होने का संकेत माना जाता है। लेकिन एक बात मैं और यहाँ पे क्लियर करना चाहती हूँ कि ये बिल्कुल मेरे ऊपर अपोजिट हो गया था, क्योंकि बेबी का हार्ट बीट चेंज होते रहता है, ये कहना मुश्किल है। हमारे ओल्ड वाइफ बोलते हैं कि यदि आपको pregnancy के दौरान वजन बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती है तो ऐसा माना जाता है कि आपका होने वाला babyboy है। तो मेरा ऊपर ये symptoms बिल्कुल भी सही नहीं बैठे थे, क्योंकि मेरा babyboy जब था तो उस समय मेरा वज़न काफ़ी कम था। तो ये भी एक यानी कि लड़का होने का सटीक लक्षण माना जाता है, लेकिन मेरे ऊपर ये सही साबित नहीं हुआ है, तो इसको मैं 110% बिल्कुल भी नहीं दे सकती हूँ। अगला symptoms ये है कि आपको pregnancy के दौरान चेहरे पे छोटे-छोटे बाल आ जाते हैं, अनचाहे बाल हाथ पे, पैर पे, पूरे फेस में एकदम छोटे-छोटे, तो ये भी एक माना जाता है कि आपका होने वाला babyboy है। सिर्फ लड़के के टाइम ही ये लक्षण दिखते हैं। तो ये symptoms मेरे ऊपर सही बैठे थे और मुझे babyboy के टाइम छोटे-छोटे बाल आ गए थे चेहरे पे, हाथ पे, इन कई जगहों पे। तो ये भी एक लड़का होने का सटीक लक्षण और मेरे ऊपर बहुत ही सही बैठे थे और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि ये symptoms देखने से babyboy होने का संकेत माना जाता है। लेकिन विज्ञान इसे बिल्कुल भी नहीं मानता है, क्योंकि कई सारे हार्मोन्स आपका बॉडी में होते हैं चेंज, जिसके वजह से छोटे-छोटे बाल अपने चेहरे पे, फेस पे pregnancy के दौरान देखने को मिलते हैं। तो इसे हम बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि हमारा होने वाला babyboy ही होगा, क्योंकि हार्मोन्स चेंज होने की वजह से बहुत सारे इफेक्ट हमारे बॉडी पर पड़ते हैं, जिसके वजह से छोटे-छोटे बाल आ जाते हैं। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलती हूँ अगले न्यू।